वोट्सप गाइस तो मैं आचका हूँ इंडिया के बहुत ही घने जंगलों में और आज की सल वीडियो में मैं यापर मनाने वाला हूँ एक शेल्टर छोटा सा हाउस जिसमें आज रात को मुझे यापर सर्वाइब करना है काम तड़ावत मुश्किल होने वाला है क्योंकि जंगल में आजपस कोई है नी पूरा सूंसान है और सबसे खतरनाक चीज यहां पर शेयर भी है तो घर बनाने के लिए सबसे पहले मुझे एक बढ़िया सी लोकेशन डूणनी होगी वैसे वह उपर पहाड़ों पर मस जगा है लेकिन मेरको मन है कि मैं इस नदी के पास घर बनाऊं क्या मैं सुचरता पीने का पाई नहीं होगा इतना थन्दा है यह साफ भी है काफी साफ है पी सकते हैं से कुछ आशपास ही जगा ढूंटे है मेरको नदी के पास ही बनाना घर एक यह जगा मिलिया यहां पर पर अगर मेरे साथ सोएगा रात में दूसरी जगह यह नहीं यह बिलकुल नहीं तो अभी उस तरफ तो बहुत बढ़िया जगा मिल गई है पर उतनाने के लिए नदी पार करनी पड़ेगी इधर घहरी होगी है थोड़ी सी थोड़ा आगे से कूद के आतो हो यहां से रिस्की है जहा अभी अपना मस्त बाटब मिल गया यहां पर तो भाई ना वा सकते हैं फुल पानी रुका पड़ा है भाई पानी बहुत ठंड है मैं नहींगा अभी चलते दुबारा लोकेशन रूड़ने ऊपर थोड़ा बहुत फ्लैट एरिया है यहां पर अम लोग घर बना सकते हैं मतल तो यहां मैंने फाइनल कर लिया है इधर थोड़ी बहुत गीली मिट्टी है लेकिन काम हो जाएगा अपना मेरे पास यह बड़ी आसा कटर है अपने पास यह बड़िया पिक आक्स भी हैं एक चोटी मोटी लगडी काटने के लिए है मरे बड़ी है सा और यह थोड़ी मिट्टी खीशने के लिए हो है और नाइफ है और चोटे मोटे काफी सारे टूल से हैं तो सबसे पहले मुझे एक एरिया को फ्लैट करना होगा शवल से जिसका मुझे जीरो एक्सपीरियेंस है इस टाइम मुझे एक चीज पूरी क्लिय हो गी थी यह काम सोचने में जितना इजी लग रहा था उतना तो बिलकुल नहीं था मिट्टी खोदने के लिए यह डायरेक्ट शवल से काम नहीं कर सकते क्योंकि उपर की मिट्टी बहुत टाइट है तो इसलिए मैं यूज करने वालों पहले इस फ्रावडे टाइप का इस और अभी काम खतम नहीं हुआ था क्रास अटाने से सिर्फ मिट्टी धीली होती है एरिया फ्लाट करने के लिए मुझे शवल भी उसकरनी होगी और तुम्हें तो पताएए कि तुम्हारा वाई हर चीज में प्रोफेशनल बनी जाता है तो मैंने अपना प्रोमोन ओन करा और कर दिया एरिया फटाफट से फ्लाट तो ठीक है अभी सारा का सारा एरिया मस्त एक दम फ्लाट कर दिया है और अभी नहीं मेरे को चारो तरफ घड़े करने पड़ेंगे क्योंकि चारो तरफ मैं पोल डालने वाला हूं जो की प्रोपर मस्ट फाउंडेशन बनेगा उसके ब तो सबसे बहले मैं यहां वाला गरने वाला हूं हो सकता है बीच में पत्थर आजा तो तागत जादा लगी कि बढ़ ठीक है स्टार्ट करते हैं एटलीस्ट मुझे इतना घड़ा तो कर नहीं होगा मितलब इतना हाथ चले जाए क्योंकि लकडी जोए थोड़ी बड़ी है तो वह इतनी जाएगी तब ही होल्ड़ेगी पत्थर आगया बाई पत्थर फोड़ना पड़ेगा इतनी मैनस से एरिया फ्लाट कर रहा था सारा खरा वजाए बाई नीचे की मिट्टी ठंडी जासा बरफ हो बाई इतना मस्त घड़ा कर रहा है बाई चांस यहां कर कोई सो बाई बाई बहुत ही बड़िया यहां पर मैंने घड़ा कर दिया है अब सेम इसी टाइप के मुझे बाकी तीनो जगा पर भी करने है जल्दी करते है काम शुरू यहां से तो यह काम भी ड़न अब मुझे घर मनाने के लिए ठूड़नी होंगी कुछ लगडिया तो लड़क मुझे च्छत भी धकना होगा अपने घर का बड़ सबसे पहले कोई बड़ा डेट ट्री चाहिए होगा जिसको मैं तोड़के चारो पिलर बनाता हूं तो बस थोड़ी बहुत धुना रंडी करने के बाद ही मुझे कुछ ऐसे डेट ट्रीस मिल गए जिसको मुझे कट भी न अपना शेल्टर बना सकता हूं बट मुझे पहले इनकी थोड़ी वो टैनिया काटनी पड़ेगी तो भी मैं मस्त ये पतला सा लॉग लेकर आ चुका हूं जिसे हम लोग ऐसे कॉर्णर में लगाने वाले पेलर के लिए पट पहले थोड़ा इसे चॉप कर लेते हैं ताकि इसकी लुक थोड़ी और मस्त हो जाए वैसे मुझे नहीं मालू मैं ऐसा क्यू कर रहा हूं बिना इ मैंने कुछ प्रोफेशनल्स को करते हुए देखा है तो आप लोग को बते हैं तो कॉमेंट सुमता ना तो भी काफी ठीक ठाक चॉप मैंने से कर दिया और जैसा करना चारत है वैसा हुआ नहीं तो भी सीधा इसे गाड़ने के स्टार्ट करते हैं थोड़ी सी लुक के ले इ थोड़ा सा उंचा है मैं खड़े हो पाऊंगा अब ठीक है पर्फेक्टा भी स्टार्ट करते हैं थोड़ा सा ओर टाइट करता हुए से पत्थर लागे ना तो गया वाई बढ़िया अच्छा का सा मजबूत है घर बनाने के तो टाइट नी करना तो भी बाकी तीन मी लगान हैं पर अभी जो बाकी लगडिया है ये थोड़ी बड़ी है इंसे थोड़ा सा अंदर जाएगी और अंदर चल जाएगी पर फिर भी इसकी हाइट जादा है तो मुझे पहले से काट के इसके बराबर करना होगा यानि अगर इतनी अंदर जा रहे है तो इतनी काट नी कट तो करनी बढ़ेगा भी तो चारो पीलर्स बनाने के बाद मैंने थोड़ी मेजिरमेंट्स ली क्योंकि अब बारी है रूफ बनाने की थोड़ा नया हो भाई हो जाता है तो भी घर का फाउंडेशन फुल रड़ी हो चुका है उपर मतला पिलर वगारा सब लग गया है अब बस साइड और चछत बनाने हैं जिसके लिए मैं कुछ ऐसी लगडियां लेकर आँ यह परफेक्ट साइज है तो इस टाइप के एक दो तीन चार पांचे साथा नोदफ पता नहीं कितनी लगेगी पर पत्ते उत्ते लगा के फुल छट धकने वाले हैं स्टार्ट करते भाई फटा फट से मुझे यह लगडी मालो अगर यह लगा दी दो तो जोडनी भी पढ़ सकते है भाई यह टूट गी ठीक है तो एक ऐसे लग जाएगी फिर एक ऐसे अगानी है अगानी घर का धाचा पूरा का पूरा रेडी हो चुका है और एक ताब मस्त साइज है आपन सोने का है बैठने का है फुल चिल करने का सीने लेकिन अभीना फ्लोरिंग करनी होगी यह से गीली मिट्टी है काफी कपड़े भीग जाएंगे और साइड साइड में तो लकडी है मैं सोचना से मिट्टी के क्लेयर कर दूँ तो बढ़िया हो जाएगा तो भी फटा-फट से थोड़ी मिट्टी लेकर आतो मैं थोड़ी बहुत मैंने आपर खोद दी है तो इसी को ले लेते हैं और साइड साइड में को भी डांगना है इस दिए अना सारी लेकर आओ थोड़ा रेस्ट करने के लिए तो अच्छा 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 तो च्छत वैसे काफी बढ़िया हो चुकी ती लेकिन मैं फ्रेंट साइड शोड़ी न अच्छी करना चाहरा हूं तो यह लकडिया लाया हूं फूल ऐसे सजावट के लिए जैसे माइंकफ में करता हो ना मैं तो सेम वैसी यहां भी गरेंगे तो फाइनली अपना शेल्टर पूरा कम्प्लीट हो चुका है हाँ थोड़ा बहुत साइड से पत्ती वगरा कम है वो मुझे थोड़ी बहुत पत्थर लेने नदी के पास मिल जाएंगे पत्थर बढ़िया यह चीज़ चाहिए सॉफ्ट होते काफी इस टाइप के चाहिए होंगे बोरा लेकर आता हूं सारे भर के चलते हैं अपर जितने में काम हो जाएगा अपना फ्लोर पूरा रेडी हो जाएगा इतने में पत्थर इतने में तो काम नहीं होगा वैसे पर स्टार्ट करते हैं लगाना यहांसे तो फाइनली गाइज अपना शेल्टर फूल एकदम मस्ट बनके कम्प्लीट हो गया कुछ ऐसा दिख रहा है अभी है पूरा चारो तरफ से मस्ट घास मस्ट लग गी है और इसके टॉप पे मैंने यहां पर पूरा चट भी डाल दिया एकदम शेडवेड मस्ट बना दिया इ तुम्हारा भाई यहां पर अराम से बैठ सकता और बहुत मजबूत बनाया है मैंने से मतलब अंधी भी आगी न तो खुलने नहीं वाला को कि यहां पर देख लेग इधर रसी धर रसी धर रसी हर जगा मैंने रसी बनाई है जैसे घर बनता है और सबसे मस्टीज मैं आज र दर है कि अगर आज बारिश हो गई तो दिक्कत होने वाले क्योंकि यह वाटर प्रूफ निया भाई पानी एकदम खतर ना टबगने वाला है पर हां में sleeping bag बंद कर दो मैं भीगने नी वाला है चोलो भी ठीक है जितना भी समाने अंदर लाकर रखते हैं आज बहुत जादा अगरा भी थोड़ी देर में होने वाला है तो काम तुमारे भाही ने सारा खतम कर दिया तो अब ही बहुत जादा अंधेरा हो चुका है काफी थकावट अगया भाई और मुझे ना ठंड लगने लग गई और थोड़ी बहुत भूग भूग भी लग रही है थोड़ी बहु पत्थर बहुत सारे हैं तो इन पत्थर से गोला बनातों लेकिन पत्थर ने चीटे विटे तो यह मस्तेरिया हो गए अब लगडियां लाता हूं मैं कुछ पले थोड़ी बहुत पत्ति लगडियां लगानी पड़ेगी ताकि मस्तांग लग जाए उसके बाद यहां पर जाए भाई हवा तेजा लगड़े थोड़ी लगड़ी जलानी पड़ेगी फटर बड़ेगी तो इसमें लो भाई फाइनली आंग लग चुकी है दो तीन बारी आग भुच गई थी क्योंकि बहुत तेज अवा चल ले इदर मतलब चले लग जाती है अचानक से बड़ी ठी दिरे थीरे मिरे को जाए अपर टाइम पास नहीं करने मिरे को भी खाना भी बनाना भूक लगए भूक भी दूर करनी है तो इसके लिए मेरे पास एक मैगी है और कुछ ऐसा मतलब आईटम है जिसे मैं गरम करके खा सकता हूं तो वेट करते हैं और एक बड़ी लगड़ी त तो एक बड़ी लकडी में आग लगना जरूरी है तो इसको पीछे साइड में लगाते हैं इधर ताइम लगेगा इसमे अग लगने में पर धीरे धीरे आग पकड़ लेगी और दियान दगना भाई में को जो चीजे उबाली है उसके लिए तो पानी चाहिए तो पानी कि मैं कि मस्त उबल चुकिए पर धुहा सारा मेरे ओपर या ठीक है मसाला डालने की बारी है मैंने आग थोड़ी सी कम कर रहें क्योंकि उबल के पानी भार आ रहा था अब आल देते हैं भाई यह मैं की कम अरहर दाल जादा बनगी है पर ठीक है तोड़ा टाइम लगेगा भी मैंगी वाली फील आई इसमें वर ठीक है अवाज और फील अच्छी आ रहे है खुश्बू आने लग गिया मैं रो नहीं रहा हूं भाई इसको दुआ है मैंगी तो बढ़िया बन गया बरतन में लिया हूं फटा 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 निकाल के खाते ह मेरको पता नहीं टेस्ट कैसा आने वाला है पर हाय मैं आगे एक जैसा ही यहागा टेस्ट गरम भो तो रखिया लेकिन दम पूरा धुआ निकल गल गागे देखता हूं मैं लग रहा ना जादा गरम कर दी पूरी यह तो गल गई है पास्ता में की हो गई है है वाई दम तो ह मेरे हाथ में में को लग रहा है थोड़ा साइड देना चाहिए अपनी थंडी होती रहेगी क्योंकि जादे गरम होगी है अब ही है मस्त है सारी निकालते हैं फिर खाते हैं हो भाई मस्त खुचबू आ रही है अभी जादा बना दिया मैंने थोड़ी और खा लूँँ बठा पहले इतनी खा की देखते हैं मस्त में जाने वाला है वी तो यह बाकी जितनी बनी है ना सोचनों टिफिन में पैक कर लो थोड़ी गरम रहेगी एक्स्ट्रा इतनी खा रहा हो भी मैं चिपक गई है सारी मैगी नीचे इतनी तेज आग गुई थी ना बीच में मैगी पतीला बन गया भी है चलो भाई बढ़िया किस किस का मैगी खाने गावन कर रहा है कॉमेंट्स नो ताना पर खाना मत था मैदा होता है तुम्हारा नुकसान करेगा काफी मैं तो टाइम पस करें थोड़ा अभी खाने वाला हूं मैं मार्श मैलो मस्त रोस्ट कर गे इसको खाने गा हाथ वाथ भी सेक लिया है थोड़ी देर में शायद से आंग भी भुच जाएगी मैं जा रहा हूं सोने स्लीपिंग बैग में लेकर आगया हूं जूते बगार यू उतार लेता हूं चलते हैं अंदर पहले यह भी चा लेता हूं तो कि पत्थर रखे नहीं हो सकता पत्थर यह बिछा दोगा ना तो सेन बढ़ी हो जाएगा पत्थर नहीं चूबेंगे और मेरे पास एक कपड़ा है जिसको मैं आगे से ढख लोगा तो मैं पूरा कवर हो जाओगा फॉर्स ताइम मैं एक स्लीपिंग बैग के अंदर सोने गारा हूं भाई गलत इन्टर नहीं है इस इस तो मस्तिक दो गरम है मैं से पूरा पैक कर लोगा अभी मैं नहीं चाहता रात में में साथ कोई कीडा मोगण अंदर राजह बाकि हाँ आप लोग को आज के वीडियो अच्छी लगी होगी अच्छी लगिए दर वीडियो को जा के लाइक करना इस वीडियो पर इम करते ह वन मिलियन लाइक के लिए मैं पहली बार इस चैनल पर इतना बड़ा लाइक गोल कर रहा हूं आई होप आप लोग कम्पीट कर दोगे बागी मज़ा है यह अल्मोस में लिए बहुत खतरनाक और एक ड्रीम चैलेंज था जो कि मुझे गरना था मतलब जंगल मुझा गर बना काफी आरता बट बहुत मज़ा आया अई होप आप लोग कोई मज़ाया होगा तो कॉमेंट सुन जाकर बताना वीडियो कैसी लगी और चैनल पर नहीं हो तो इस टाइप की और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो बाकि मैं आप लोगों से मिलूग चाही और तक मैं से लग्णे हों से तो आया क्यों से वहाद का परताइब कर अचना हो